मेरे प्यारे देश वास्यों, जब किसी देश में बिलुप्त हो रहे किसी पक्षी की प्रजाती को, किसी जीव्यन्तु को बचा लिया जाता है, तो उसकी पूरी दुनिया में चर्चा होती है। हमारे देश में ऐसी अनेकों महन प्रमपराय भी हैं, जो लुप्त हो चुकी थी, लोगों के मन मस्तित से हट चुकी थी। लेकिन अब इन्हें जनभागेदारी की सक्ति से पुनर जीवित करने का प्रयास हो रहा है, तो इसकी चर्चा के लिए मन की बात से बहतर मन्च और क्या होगा। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो जानकर वाकई आपको बहुत प्रसंदता होगी। विरासत पर गर्व होगा। अमेरिका में रहने वाले स्रिमान कंचन बैनर जी ने विरासत के सवरक्षन से जुड़े ऐसे ही एक अभियान की तरफ मेरा ध्यान आकरशित किया है। मैं उनका अभिनंदन करता हूँ, साथियों पस्चिम बंगाल में हुगली जिले के बांस बेजिया में इस महीने त्रिवेनी कुम्भो महोत्सोग का आयोजन किया गया। इसमें आठ लाग से जादा सरधालू शामिल हुए। लिकिन के आप जानते हैं कि ये इतना इसलिए क्योंकि इस प्रथा को साथ सो साल के बाद पुनर जीवित किया गया है। यूं तो ये परंपरा हजारों वर्स पुरानी है। लेकिन दुर्भाग्य से साथ सो साल पहले बंगाल के क्रिवेनी में होने वाला ये महोत्सोग बंध हो गया था। इसे आजादी के हो पाया। दो वर्स पहले स्थानिय लोग और त्रिवेनी कुम्भो पौरिशालोना स्वमिती के माध्यम से ये महोत्सव फिर शुरू हुआ है। मैं इसके आयोजन से जुड़े सभी लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं। आप सिर्फ एक परंपरा को ही जीवित नहीं कर रहे हैं। बलकि आप भारत की सांस्कृतिक विरासत की भी रक्षा कर रहे हैं। साथियों पश्चिम मंगाल में त्रिवेनी को सदियों से एक प्रवित्र स्थल के रुप में जाना जाता है। इसका उलेक विभिन्य मंगलकाव्य, वैश्णव साहित्य, शाक्त साह और अन्य बंगाली साहितिक रुप्यों में भी मिलता है। विभिन्य एतियासिक दस्तावेजों से यह पता चलता है कि कभी ये ख्षेत्र, संस्कृत, शिक्षा और भारतिय संस्कृत का केंद्रता, कई संत इसे माग संक्रांती में कुम्पस नान के लिए पवित्र स्थान म त्रिबेनी में आपको कई गंगा घाट, शूमंदीर और टेरा कोटा वास्तुकला से सजी प्राचीन इमारतें देखने को मिल जाएगी। त्रिबेनी की विरासत को पुनर्स्थापित करने और कुम्परमप्रा के गवरों को पुनर्जीवित करने के लिए यहां पिछले सा कुम्ब मेले का आविजन किया गया था। सात सद्यों बाद तीन दिन के कुम्ब महास्नान और मेले ने इस खेत्र में एक नई उर्जा का संचार किया है। तीन दिनों तक हर रोज होने वाली गंगा आरती, रदराभिशेक और यगन में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। इस बार हुए महत्सव में विभिन आस्रम, मठ और अखाडे भी शामिल थे। बंगाली परंपराओं से जुड़ी विभिन विधाएं जैसे किर्तन, बावुल, गोडियो नुर्तो, स्रीखोल, पोटेरगान, छोऊनाज, शाम के कारकम में आकरशन का केंद्र बने थे। हमारे युवाओं को देश के सुनरे अतीत से जोडने का एक भावती सरहानिय प्रयास है, भारत मैसी कई और प्रैक्टिसिज हैं जिने रिभाईव करने की जरूरत है, मुझे आशा है कि इनके बारे में होने वाली चर्चा लोगों को इस दिशा में जरूर पेरीद करेगी ह कि युवाओं करेगी है